कि गली गली में हरा झंडा पूरा इस्लाम के लहरा देबो। बेटा अगर हमरा बात इस्लाम धर्म पालो तो कसम खुदा के पूरा नेपाल के हिला देबो।
कि ऐसे लोग कहाँ छुप करके बैठे हुए हैं, सामने क्यों नहीं आते हैं? आप लोगों की खामोशी की वजह से ऐसे नौजवानों को इस्लाम की गलत तर्जुमानी करने का मौका मिल रहा है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं असलम आलम। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहां पर दो तीन वीडियो दिखाना चाहता हूं, उसके बाद मैं अपनी बात आगे रखूंगा।
कि गली गली में हरा झंडा पूरा इस्लाम के लहरा देबो। बेटा अगर हमरा बात इस्लाम धर्म पालो तो कसम खुदा के पूरा नेपाल के हिला देबो।
न आर होता न पार होता, अगर तू सचमुच हिंदू का बेटा होता तो जनकपुर बेला पे पीछे से मस्जिद पे वार न होता। हाँ तू यही चाहता है तो आ मैदान में देख लेंगे बाजू है जोर किसमें कितना।
आज हिंदू सम्राट का बॉस लोगों ने आज बेला में एंट्री किया, मस्जिद में जाकर के गेट पे तोड़ फोड़ किया। हमारे गांव का कोई भी आदमी नहीं था, सब लोग सो रहे थे, नमाज पढ़ रहे थे। मैं हिंदू सम्राट के भाइयों को मैं स्वागत करता हूं और उसको मैं फिर से कम बैक करने के लिए दावत देता हूं, उसको सबाई खिलाऊंगा। अगर आप माँ का दूध पिया है तो आप आइए बेला में।
बने हरियर का झंडा टांग दियो तो हमर नाम नहीं तफी। गांव के नाम, गांव के नाम, गांव के नाम जनक।
तो दोस्तों, आप लोगों ने इन सारी वीडियोस को देख लिया जिसमें मुस्लिम कम्युनिटी के कुछ नौजवान अपना जोश और जज्बा दिखा रहे हैं, जिसका फ़ायदा से ज़्यादा नुकसान है। नुकसान इसका इस तरह है कि इस तरह की बातों से उल्टा असर पड़ेगा। मुस्लिम कम्युनिटी जो कि एक पीसफुल कम्युनिटी है, इसका चेहरा बदनाम होगा। दूसरे लोगों को हमारे ऊपर उंगली उठाने का मौका मिलेगा। मैं यहाँ पर आप लोगों के सामने में एक और चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि इन नौजवानों को इस तरह की वीडियो बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी, इसको भी हम समझ लेते हैं ताकि किसी को कोई डाउट बाकी न रहे। 30 मार्च 2023 को रामनवमी के नाम से जो शोभा यात्रा निकला था, इस शोभा यात्रा में कुछ ऐसे नौजवान भी थे जो कि नहीं चाहते हैं कि आपस में भाईचारगी फैले, अमन और शांति फैले, वो आपस में नफ़रत को फैलाना चाहते हैं। यहाँ पर मैं कुछ का वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, इसका मतलब हुआ कि उस शोभा यात्रा में सारे लोग ऐसे नहीं थे, बल्कि उसमें से कुछ लोग थे। हो सकता है कि वो बाहर के लोग भी हों जो कि इस नीयत से उस शोभा यात्रा में शामिल हुआ हो, हमको अशांति फैलाना है, दंगा और फसाद फैलाना है। और ये चंद लोग अपने मकसद में कामयाब भी हुए। मस्जिद के सामने में जाकर के, गेट पर जाकर के खूब उछल कूद किया, नारेबाजी की। दूसरे मस्जिद में पत्थर भी फेंका गया, ईंट भी फेंका गया, जिसकी वीडियो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों के होने के बाद रिएक्शन के तौर पर कुछ मुस्लिम नौजवान सामने आए जिन्होंने इस तरह की भड़काने वाली वीडियो बनाई। हम दोनों तरह के लोगों को कंडेम करते हैं, इनका साथ नहीं देते हैं, और ना हमें इस्लाम इस बात की तालीम देता है, ऐसा सिखाता है, बल्कि इस्लाम हमें ये सिखाता है कि हम जिस कंट्री में रहें उसके रूल और रेगुलेशन को फॉलो करें। कभी भी कानून को अपने हाथ में मत लें, बल्कि हमेशा कानून का सहारा लें। अपनी तरफ से पर्सनल तौर पर कोई ऐसी बात न बोले, ऐसी कोई वीडियो न बनाएं जिससे समाज में आपस में नफरत फैले। कानून को हाथ में लेने से हमेशा दंगा और फसाद होता है। यहाँ पर मैं मुस्लिम कम्युनिटी के नौजवानों से कहना चाहूँगा कि इस तरह की भड़काऊ वीडियो मत बनाएं। आपकी इस तरह की बनाई हुई वीडियो से दूसरे लोगों को इस्लाम के बारे में गलत मैसेज जाएगा। आपकी बनाई हुई इस तरह की वीडियो से उन लोगों को फ़ायदा होगा, वो लोग अपने मकसद में कामयाब होंगे जो कि समाज में नफ़रत फैलाना चाहते हैं। क्योंकि ये लोग आप लोगों को उकसाना चाहते हैं। आप लोगों को उकसाने के बाद में जो आप कुछ करेंगे उन चीज़ों को दिखा करके ये समाज में हमदर्दी हासिल करेंगे और आप लोगों का नेगेटिव चेहरा समाज में फैलेगा। कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ करता है। यहाँ पर पुलिस प्रशासन है, कानून है, आप इसका हमेशा हेल्प लें। आप पर्सनल तौर पर जो कुछ भी कर रहे हैं ये सारा गलत कर रहे हैं। यहाँ पर मुझे मुस्लिम कम्युनिटी के जो आलिम तबका के लोग हैं, ऐसे लोगों से मुझे सख्त गिला और शिकवा है कि ऐसे लोग कहाँ छुप करके बैठे हुए हैं, खामोशी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, सामने क्यों नहीं आते हैं। आप लोगों की खामोशी की वजह से ऐसे नौजवानों को इस्लाम की गलत तर्जुमानी करने का मौका मिल रहा है। ये लोग इस्लाम की शबीह को बिगाड़ रहे हैं। खुदारा सामने आकर के ऐसे नौजवानों की रहनुमाई करें। जहां पर इस तरह का वाक़या होता है सामने आकर के अपनी बातों को रखें ताकि मुस्लिम नौजवान बहकने से बच सके। आप लोगों की खामोशी की वजह से इस तरह की वीडियो सामने आती है। ये ऐसे नौजवान हैं जिनके पास में इस्लाम की सही तालीम नहीं है। ये नौजवान इस तरह की वीडियो बनाकर ये सोचते हैं कि शायद वो इस्लाम की खिदमत कर रहे हैं। दूसरे धर्मों के ऊपर उंगली उठाकर ये सोचते हैं कि उन्होंने अच्छा काम किया है। मिसाल के तौर पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, एक नौजवान ने अपने फेसबुक पोस्ट पर श्री राम जी को गलत नाम से मुखातब किया। कोई भी मुसलमान जिसके पास में इस्लाम की सही तालीम होगी, इस तरह की बातों से वो एग्री नहीं करेगा। सोशल मीडिया पर आप लोगों के न होने की वजह से ऐसे मुस्लिम नौजवान सोशल मीडिया पर इस्लाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं और अपनी एक्टिविटी की वजह से मुसलमानों के ऊपर में उंगली उठाने का मौका मिल रहा है। दूसरी कम्युनिटी के लोग क्या करते हैं उसको देखने से पहले हमें अपने अंदर में सुधार लाना होगा। आजकल दूसरी कम्युनिटी के लोग हमें देखकर इस्लाम को समझने की कोशिश करते हैं। मुस्लिम कम्युनिटी के आलिम तबका से मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि खुदारा आप आगे आएँ और नौजवानों को गाइड करें। हालात हाज़रा पर हमेशा राय देने की कोशिश करें ताकि मुस्लिम नौजवानों को गलत कदम उठाने से रोका जा सके। मुस्लिम नौजवानों को समझाएं कि इस्लाम हमें दूसरे धर्म को रिस्पेक्ट करना सिखाता है। उनकी बेइज्जती करना या उनको गालम गलौज करना इस्लाम हमें इससे सख्ती से मना करता है। इसी तरह दूसरे की वीडियो के नीचे गलत कमेंट करना जिससे दूसरे धर्म और उसके धर्म गुरुओं को बेइज्जती करना मकसद हो, उसका इंसल्ट करना मकसद हो, इसकी भी हमें इजाज़त बिल्कुल नहीं है। कोई कुछ कर रहा है उसके मामले में हमें टांग अड़ाने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, बल्कि आप उन्हें प्यार से समझा सकते हैं। अगर नहीं समझा सकते हैं तो वहाँ पर खामोश ही रहें। गालम गलौज करने से आपसी भाईचारे को नुकसान के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आगे ज़रूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।